Hello दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? तो आज की इस video में मैं ना कुछ paheliya लेकर आया हूँ जो बच्चों ने मतलब मेरे से पूछी थी, तो काफ़ी अच्छी लगी मुझे। मुझे लगा कि आपके साथ इन्हें डिस्कस करना चाहिए, तो इसलिए मैंने ये video बनाई है, ठीक है ना। और इस video के लास्ट में मैंने आप लोगों के लिए एक, जैसा कि मैंने कई video में मतलब पेटीएम प्राइज़ रखा है, अगर आप उस सवाल का जवाब दे पाए तो मैं आपको ट्वेंटी रुपीज़ ना पेटीएम करूँगा। तो video को लास्ट तक ज़रूर देखना। चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि इन्होंने देखिए पहला क्वेश्चन, एक क्वेश्चन काफ़ी अच्छा लगा मुझे। क्वेश्चन में जैसा कि बोल रखा है, ek shahar mein ना 2 nai हैं, एक के बाल एकदम hero जैसे कटे, मतलब एकदम फिनिशिंग आई हुई है और अच्छे से कट रखे हैं उसके बाल, और दूसरे के बाल एकदम बेकार set हैं, मतलब यूं ही बेकार उसने डाल रखे हैं अपने सर पर, जैसे रख रखे हैं बस। तो आप किसके पास बाल कटाने जाओगे? तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है, देखते हैं कितने बच्चों का दिमाग चलता है। अगर आप answer जानते हैं तो video में मतलब कमेंट कर सकते हैं, video पोस्ट कर कर। चलिए मैं इसका answer बताता हूँ। तो इसमें क्या था कि जो जिस बाई नाई के बाल अच्छे से कटे हैं, hero जैसे कटे हैं, तो उसने खुद तो काटे नहीं होंगे अपने बाल, उसने उस नाई से कटवाए हैं जिसके बेकार बाल कटे हुए हैं, ठीक है ना। तो इसलिए जो बेकार बाल वाला नाई है ना, जिसके मतलब बेकार बाल कटे हुए हैं, वो अच्छे बाल काटता है। आपको उसके पास जाना चाहिए बाल कटाने के लिए। तो हम किसके पास जाएंगे? जिसके बाल बेकार कटे हुए हैं, क्योंकि ये उसने बाल काटे हैं जिसके बाल अच्छे थे, ठीक है ना। वो बेकार बाल काटता है जिसकी वजह से इसके बाल बेकार हैं। तो शायद क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा और अच्छा भी लगा होगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो ये भी काफ़ी काफ़ी इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन है कि देखिए ना, एक क्वेश्चन में बोल रखा है जैसे ek orat ke 9 bacche हैं, ठीक, उसमें से aadhe ladke हैं, तो batao ye kaise ho sakta hai? तो बहुत सारे लोग सोचेंगे यहाँ aadhe ladke 9 का आधा तो मतलब साढ़े चार तो हो नहीं सकते। तो यहाँ पर क्वेश्चन में इस तरह से बोल रखा है, ek orat ke 9 bacche हैं, उन उसमें ऐसे, और ये जो टोटल हो गए मतलब एक औरत और 9 बच्चे, टोटल 10 हो जाते हैं यहाँ पर। तो 10 के आधे हमें बताने थे, तो कितने लड़के हैं यहाँ पर? 5। अगर answer आपको पता था तो कॉन्ग्रेचुलेशन, बधाई हो आपको। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जैसा क्वेश्चन में लिखा हुआ है, esa kosa foole hai jo kabhi nahi khilta? अच्छा, ऐसा भी फूल होता है जो कभी नहीं खिल-, खिलता, तो इसका answer होगा, अगर आप जानते हैं तो आप video पोस्ट करके मतलब कमेंट में मुझे लिख सकते हैं। चलिए मैं इसका answer बताता हूँ। तो उस फूल का नाम है अप्रैल फूल। तो वैसे ऐसा कोई फूल नहीं होता, हम बट कह सकते हैं कि अप्रैल फूल ऐसा फूल है जो कभी नहीं खिलता। तो ये था एक क्वेश्चन, ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन लगा मुझे। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखिए यहाँ क्वेश्चन में बोल रखा है गाय doodh deti hai, जो गाय होती है वो doodh deti hai, हाँ सभी जानते हैं, और murgi anda deti hai. गाय doodh deti hai, murgi anda deti hai, batao esa kaun hai jo dono deta hai?
तो इस तरह का क्वेश्चन में मतलब काफ़ी लोग कंफ्यूज हो जाएंगे, क्योंकि हम अगर सोचें तो गायें जो जानवर दूध देते हैं वो अंडे नहीं देते, ठीक है ना, और जो अंडे देते हैं वो दूध नहीं देते ज़्यादातर जानवर। बट एक ऐसा भी जानवर है जो दूध भी देता है और अंडे भी, उसका नाम प्लेटिपस है। अगर आपने सुना हो तो प्लेटिपस कहते हैं उसे। ओके, तो आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखिए इस बार क्वेश्चन में यहाँ बोल रखा है, एक स्कूल में 3 दोस्त रहते थे, उनका नाम था पहले का hindi, दूसरे का angreji और तीसरे का ganit। तो वे एक दिन बाहर घूमने गए और अचानक से उनका accident हो गया। तो पहले वाला मतलब hindi ने तो कहा कि मदद करो मदद करो, और जो दूसरा था angreji उसने बोला कि help me. तो batao ganit ने क्या कहा होगा। ओके, तो आप बता सकते हैं इस इस क्वेश्चन का answer comment में। चलिए तो मैं इसका answer करता हूँ कि क्या था। तो यहाँ hindi और इंग्लिश तो लैंग्वेज होती हैं, बट जो ये मैथ से ganit है ये कोई लैंग्वेज नहीं है, ठीक है ना। तो ganit में कोई कुछ नहीं बोल सकता, वो या तो hindi में बोलेगा या angreji में बोल सकता है, ठीक है ना। तो वो hindi या angreji को देखकर उन्हीं की तरह कुछ भी बोल सकता है, या तो कह सकता है मदद करो या help me. अगर आपने कुछ और सोचा था तो वो गलत था। तो यही वो 5 क्वेश्चन थे जो मतलब आप लोगों ने मुझसे पूछे थे। अभी मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूँ, उससे पहले ना मैं आप आते हैं video के बोनस वाले पार्ट पर। चलिए मैं इसमें ना एक आपको एक नंबर के बारे में बताना चाहता हूँ, जो कि जिसे मैजिकल नंबर भी कहा जाता है मैथ्स में, ठीक है ना। उस मतलब वो मैजिकल नंबर किस तरह से कहा जाता है, तो वो वैसे नंबर अगर बताऊँ मैं तो उस नंबर ये है 495, ठीक है ना। अब आखिर इसमें ऐसी क्या खास बात है कि इसे मैजिकल नंबर कहा जाता है। तो आप अगर कोई सा भी डिजिट मान लीजिए, आप कोई सा भी 3 नंबरों का अगर डिजिट लेते हैं और वो रिपीट नहीं करने चाहिए, मतलब तीनों नंबर सेम नहीं होने चाहिए, ठीक है ना। आप कोई सा भी नंबर मान सकते हैं, जैसा कि मान लीजिए हमने माना यहाँ 8 9 5। आप कोई सा भी डिजिट या अपने फ्रेंड से कह सकते हैं कि कोई सा भी नंबर सोच लो, तो ये वो अगर नंबर सोच लेता है। और अगर इन डिजिटों से सबसे बड़ा नंबर क्या बनेगा, तो बड़ी डिजिट सबसे पहले, then इस तरह से आप सबसे बड़ा नंबर लिख सकते हैं। और सबसे छोटा नंबर के लिए 5 8 9, ठीक है ना। तो ये सबसे छोटा नंबर है। जब आप इसे माइनस करते हैं, 15 से 9 माइनस होगा तो यहाँ 6 आएगा, और ये कैरी कर दिया था इसने, ये 7 बचा होगा, 17 से 8 जाएगा तो 9, 8 से 5 जाएगा तो 3, ठीक है ना। और जब ये जो डिजिट आ गए, अब इसका सबसे बड़ा नंबर क्या बना सकते हैं डिजिटों का यूज़ कर कर, 9 6 3 और 3 6 9, इस तरह से हम लिख सकते हैं। और जब आप इसे माइनस करेंगे, 13 से जब आप 9 को माइनस करते हैं तो यहाँ आता है हमारा फोर और यहाँ फाइव बचा होगा, पाँच से छः को माइनस, पंद्रह से छः को माइनस करेंगे तो नाइन आएगा और ये आठ बचा होगा, है ना, आठ से तीन जाएगा तो पाँच, फाइव नाइन्टी फोर। अगेन देखते हैं, जब आप सबसे बड़ी डिजिट इसकी बनाएंगे नाइन फाइव फोर और सबसे छोटी digit four nine four five nine, ठीक है ना। सबसे छोटी डिजिट यही हो सकती है इस नंबर से जो बनेगी। और जब इसे माइनस करते हैं तो चौदह से नौ जाएगा तो यहाँ हमारा पाँच रह जाएगा और ये बचा चार, तो ये कैरी करेगा, चौदह से पाँच जाएंगे यहाँ नौ और आठ से चार जाएगा तो चार, तो हमारा आ चुका है फोर नाइन्टी फाइव। आप कोई सा भी डिजिट यहाँ मान सकते थे, लेट कर सकते हैं। हर बार जब आप उससे मतलब इन डिजिट से जो सबसे बड़ी डिजिट बनेगी और सबसे छोटी डिजिट बनेगी उनका जब डिफरेंस निकालते हो और इसी चीज़ को रिपीट करते जाना है आपने, जैसे कि ये नंबर आ गया और इसी को हमें फिर से एक इससे बड़ी डिजिट बनानी है और इन डिजिट का यूज़ कर कर सबसे छोटा नंबर और फिर माइनस करना है। और इसी तरह से अगेन जब आप माइनस करोगे तो हर बार ही फोर नाइन्टी फाइव ही आता है। मतलब फोर नाइन्टी फाइव ऐसा नंबर है जब आप तीन संख्याओं की कोई भी नंबर लेते हो सबसे बड़ा और इन्हीं डिजिट का यूज़ कर कर सबसे छोटा नंबर माइनस करते हो तो इस इसी चीज़ को जब आप रिपीट करते हुए जाते हो तो लास्ट में हमेशा फोर नाइन्टी फाइव ही बचता है। इसी तरह का अगर मैं फोर चार नंबरों की बात करूं तो आप चार डिजिट के लिए भी यहाँ बना सकते थे। मैं बता देता हूँ, उसका नंबर होता है सिक्स वन सेवन फोर। तो आप देख सकते हैं कोई भी चार डिजिट लेकर के उनके जब आप माइनस वगैरह करोगे इसी तरह सबसे बड़ी नंबर बनाना है फिर सबसे छोटा नंबर और माइनस करने के बाद हर बार यही नंबर आ जाएगा आपका। ओके, तो अब आते हैं आपके फ़ायदे वाली बात पर। मैंने कहा था मैं आपको पेटीएम करूंगा अगर आप मुझे जवाब दे पाए उस क्वेश्चन का। तो एक सिंपल सा क्वेश्चन है, मतलब मैं आपको बता चुका हूँ ये मैजिकल नंबर होते हैं तीन डिजिट के लिए और ये चार डिजिट के लिए। आपको खुद से अगर हो सके तो आप खुद से कीजिए बिना गूगल की मदद से। आपको बताना है पाँच डिजिट का वो नंबर जिसे हम कह सकते हैं कि वो भी मैजिकल नंबर है, ठीक है ना। आपको देखना है, आप कोई भी डिजिट लेकर माइनस ही तो करना है, आपको माइनस कर सकते हैं और आपको मुझे answer बताना है, ठीक है ना। ओके, तो मैं आपके कमेंट का इंतज़ार करूँगा। Okay, thank you, bye bye. Video देखने के लिए आपका शुक्रिया, मिलते हैं नेक्स्ट video में।